Hi everyone, welcome to study spring. और आज हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे m.laxmikant के समरी का जो fundamental right है एक चैप्टर, उसके सेशन टू को। और आज का जो अपना सेशन होने वाला है वो बेसिक सारी बातों को डिस्कस करेगा जो fundamental right से रिलेटेड थे। पहले हम लोगों ने एक मेजर जो अपना आर्टिकल था, आर्टिकल 12 और 13, इसको पार्ट वन में हम लोगों ने डिस्कस किया था। ये अपना पार्ट टू होने वाला है, इसी को डिस्कस करेंगे हम लोग। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल डेडिकेटली आपके लिए वर्क करती है तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया कीजिएगा, क्योंकि ये हमारे motivation का एक बहुत बड़ा कारण होता है। अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। अपना पहला जो fundamental right आता है वो आता है समता का अधिकार, और पूरे समता के अधिकार को आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18 में मेंशन किया गया हुआ है। और ये जो समता का अधिकार है ये इक्वालिटी, राइट टू इक्वालिटी जो हमें देता है, ये अलग-अलग तरीके से हमें राइट टू इक्वालिटी देता है। और उसी चार चीजों को यहाँ पे मेंशन किया गया हुआ है आपके सामने। जो चीजें जो है वो आपको एक चीज सामने विजिबल कर देगी कि एक व्यक्ति को, वो भारत का नागरिक है, उसको किस तरीके से समता का अधिकार दिया गया हुआ है, और एक व्यक्ति जो भारत का नागरिक नहीं है उसको किस तरीके का अधिकार दिया गया हुआ है, इसी को डिस्कस करेंगे। इसमें जो है वो एक बात कहा गया है कि भारतीय संविधान का जो आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18 है, ये सारे अनुच्छेद व्यक्ति को विधि के समक्ष समता और राज्य के अधीन सेवाओं में समानता का अवसर और सामाजिक समता प्रदान करता है। अब सम, जो समानताएं होगी, जो समता का अधिकार होगा वो कितने तरीके का होगा? तो पहला जो समता होगा वो विधि के समक्ष समता होगा, दूसरा समता जो होगा वो राज्य के अधीन सेवाओं में समता होगा, तीसरा अवसर का समता होगा और चौथा सामाजिक समता होगा। ये सारी क्षमताओं को मेंशन किया गया, गया हुआ है आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18 में, और इसको एक एक करके डिस्कस करेंगे जो आर्टिकल वाइज होगा। तो आर्टिकल 14 आपके सामने ये डिस्कस करने को मजबूर करता है कि हम एक समता देते हैं जो विधि के समक्ष समानता, समता और विधि के समान संरक्षण का अधिकार है। ये आर्टिकल 14 में मेंशन किया गया हुआ है, लेकिन ये टर्मिनोलॉजी जो है ये डिफिकल्ट है थोड़ा सा, इसको धीरे धीरे करके समझना पड़ेगा हमें। तो सबसे पहले तो आर्टिकल 14 के ऊपर अगर हम लोग आएंगे तो ये पहले हमें दो तरीके का समता देता है, एक विधि के समक्ष समानता और दूसरा कानून का समान संरक्षण। ये दोनों अपने आप में है क्या, इसको डिस्कस करना है पहले। लेकिन इससे पहले ये जानना होगा हमें कि विधि के समक्ष जो समानता है इसको कहां से लिया गया हुआ है, तो इसको ब्रिटेन के संविधान से लिया गया हुआ है। और दूसरा कानून के समान संरक्षण जो है ये हमें, हमने इसको एडॉप्ट किया है अमेरिका से। दोनों का मतलब क्या हुआ और क्यों ये दोनों अपने आप में पॉजिटिव और पॉजिटिव और निगेटिव मैटर क्यों अपने आप में रखते हैं, इसको भी डिस्कस करना है।
तो विधि के समक्ष जो समानता है ये ये बताता है कि कोई भी व्यक्ति विधि के ऊपर नहीं है, लेकिन इसके जैसे ही अपवाद निकलते हैं वैसे ही इसका इंपैक्ट जो होगा वो निगेटिव पड़ेगा। लेकिन समान परिस्थिति में अगर व्यक्ति कानून का समान संरक्षण प्राप्त करता है तो वो पॉजिटिव वे आता है। अगर आर्टिकल 352, 356 और 360 इंपोज नहीं होगा, इस कंडीशन में अगर सारे व्यक्ति के लिए समान संरक्षण कानून का दिया जाएगा तो ये पॉजिटिव है, लेकिन ये हर एक व्यक्ति विधि से ऊपर नहीं है, ये निगेटिव इंपैक्ट है, क्योंकि आर्टिकल 361 के थ्रू कुछ ऐसे जो है वो आपके एक्सेप्शन है जो इसको निगेटिव चैलेंजेस सामने इसके लाते हैं और उसको अब डिस्कस करेंगे हम लोग। यहाँ ये बताता है कि जो आर्टिकल 14 है इसमें 361 के थ्रू उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश जो होते हैं, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं, राज्यपाल होते हैं, उसके बाद संसद के जो सदस्य हैं या मंत्रिमंडल के सदस्य हैं, इनको कुछ विशेष प्रावधान दिया गया हुआ है। और ये आर्टिकल 14 के फैक्टर नंबर वन को, जो फैक्टर क है, इसको पूरी तरीके से 100% नहीं करता है, इसलिए ये फैक्ट जो होगा वो आपका हर एक वक्त निगेटिव होगा। ये जो आर्टिकल 14 है ये आपका है निहित विधि का शासन है, जिसके कारण इसको आर्टिकल 368 के थ्रू नष्ट नहीं किया जा सकता है। मींस इसका जो बेसिक स्ट्रक्चर है इसको हम लोग खत्म नहीं कर सकते हैं, इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं जो इसके बेसिक स्ट्रक्चर के, जो इसके बेसिक स्ट्रक्चर्स को और स्ट्रॉन्ग या फिर और विजिबल करेगा, ऐसा कोई स्टेप हम ले सकते हैं। ये आर्टिकल 14 बोलता है आपको। आर्टिकल 15 के ऊपर अगर आप आइएगा, ये थोड़ा सा वाइड डिस्कशन करवा देगा आपको आर्टिकल 14 का, क्योंकि आर्टिकल 14 सेशन खंड बाई खंड मेंशन किया गया हुआ है और इसका जो पार्ट है ये हर एक पार्ट अपने आप में 100% है। अगर आप देखिएगा तो ये हर एक पार्ट अपने आप में 100% है और ये जो 100% पार्ट है इसको अगर आप सेक्शन बाय सेक्शन डिस्कस कीजिएगा तो कुछ चीज क्लियर करेगा, क्योंकि आर्टिकल 15 ये बोलता है कि हम किसी व्यक्ति के साथ धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं कर सकते हैं, ये राज्य नहीं कर सकती है। लेकिन इसमें टर्म एंड कंडीशन आर्टिकल 15(1 के सेक्शन ए में जोड़ा गया हुआ है, जिसमें यह जोड़ा गया कि आर्टिकल 15 का जो सेक्शन ए है इसके अनुसार राज्य को यह कर्तव्य अधिरोपित किया गया, मतलब ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वह किसी नागरिक के विरुद्ध धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं करेगी, मतलब नहीं कर सकता है।
ठीक है, लेकिन टर्म यहाँ क्या जोड़ा गया हुआ है, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान, मतलब केवल भारत का नागरिक होगा। तो अगर भारत के नागरिक के अतिरिक्त कोई व्यक्ति है तो उसके लिए हम इस जगह पर डिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं, मींस राज्य कर सकती है। दूसरा बात यहाँ पर मेंशन किया गया हुआ है धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान, तो इसके बाद कोई भी ऐसा टर्म आता है उसके स्थान पर हम उसमें विभेद कर सकते हैं। जैसे कि एक टर्म आता है भाषा, जो यहाँ मेंशन नहीं है, मतलब हम इस आधार पर विभेद करेंगे। और निवास स्थान मतलब कि जन्म स्थान का बात करता है ये, मतलब आपका आवासीय सर्टिफिकेट जहां आपका रेसिडेंशियल होगा वहां से तो आपके साथ विभेद नहीं कर सकता है, लेकिन आप जिस जगह पे निवास कर रहे हैं वहां से हम विभेद कर सकते हैं, और ये टर्म आपका मेंशन किया गया हुआ है। लेकिन आर्टिकल 15 2 ए बोलता है कि अगर किसी व्यक्ति के साथ राज्य, जन्म स्थान, धर्म, मूलवंश या जाति के आधार पर दुकान, होटल, मनोरंजन स्थान, राज्य निधि से संचालित जितने कुएं हैं, स्नान घाट इत्यादि के स्थान पर अगर विभेद करता है तो उसके fundamental right का वायोलेशन होगा। लेकिन ये किसी भी एंगल से आर्टिकल 17 के लिए युक्तियुक्त नहीं होगा, क्योंकि आर्टिकल 16 जो है वो आर्टिकल 16 ये बोल, आर्टिकल 17 ये आपको बोलता है कि हम अस्पृश्यता का अंत करेंगे, मतलब अस्पृश्यता के लिए कानून बनाने का अधिकार होगा। और आर्टिकल 15 का सेक्शन 2 आपको बोलता है कि इन सारे टर्म के आधार पर हम किसी भी तरीके से विभेद नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग आर्टिकल 15 का सेक्शन 3 ये बोलता है कि अगर किसी कारणवश, अगर किसी कारणवश एक राज्य में स्त्रियों की संख्या अगर सरकारी जो है वो अगर आप बोले तो जो संस्थाएं हैं उसमें कम है, तो उस कंडीशन में स्त्रियों और बच्चों के लिए विशेष उपबंध वो कर सकता है। और इसके लेकर के बच्चों के लिए अलग से रूल बनाए गए हुए हैं, लेकिन स्त्रियों के लिए जो रूल बनाए गए हुए हैं जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं वो ये है कि इसमें समान योग्यता रखने वाली अगर स्त्री और पुरुष दोनों एक जो एक सीट है उस पर अगर फाइट करती है और इक्वल दोनों आदमी की योग्यता होती है तो उसमें सबसे पहले जो प्रायोरिटी दिया जाएगा वो औरतों को दिया जाएगा। और ये किसी भी सूरत में आर्टिकल 16 का सेक्शन ए मतलब कि रिजर्वेशन का पार्ट नहीं होगा। आर्टिकल 15 का सेक्शन 3 ये बोलता है। आर्टिकल 15 का सेक्शन 4 जो बोलता है वो इसको तब इंप्लीमेंट किया गया हुआ था जब संविधान संशोधन 1951 को जोड़ा गया हुआ था, और ये उस वक्त एक कंडीशन पैदा हुआ था जब चंपाकल दोराई नाम का मद्रास सरकार के साथ चंपाकल दोराई नाम का एक व्यक्ति के साथ जो है वो उच्चतम न्यायालय में एक जो है वो केस गया हुआ था, जिसमें शैक्षणिक संस्थाओं में जो है वो पिछड़े हुए वर्ग और अनुसूचित जाति और जनजाति के उन्नति के लिए जो विशेष प्रावधान था उस पर जब एक क्या हुआ था, विशेष प्रावधान को नहीं जोड़ा गया हुआ था, उससे पहले एक जो है वो सीट को लेकर के डिस्क्रिमिनेशन का बात कहा गया हुआ था, राइट टू इक्वालिटी को लेकर के, उसमें चेंजेस क्या हुआ था कि सरकार अगर चाहे तो पिछड़े हुए वर्ग, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए विशेष प्रावधान कर सकती है, लेकिन इसमें टर्म एंड कंडीशन क्या होगा कि ये युक्तियुक्त होगा और ये किसी भी तरीके से किसी के fundamental right का वायोलेशन नहीं करता होगा। और इसी को लेकर के दो आयोग को बैठाया गया हुआ था। पहला काका कालेलकर आयोग 1953 पे बैठाया गया हुआ था, जिसने जितने जो है वो सिफारिश किए हुए थे सारे सिफारिश को अमान्य किया गया। लेकिन मंडल आयोग जो 1978 में बैठाया गया हुआ था, इसके जो है सिफारिश को माना गया और बोला गया कि ये रियलिटी है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के जो वर्ग हैं इनकी जो है वो प्रेजेंटेशन सरकारी सेवाओं में नहीं है, तो इनको इक्वल तरीके से स्टेबल करने के लिए रिजर्वेशन का व्यवस्था होना चाहिए। और इसी तरीके से इसको सेटल किया गया हुआ था आर्टिकल 15 के सेक्शन 4 के हिसाब से, जहां पे मंडल कमीशन को बैठा के रिजर्वेशन का प्रोविजन किया गया हुआ था। इसके बाद के बाद के ऊपर अगर हम लोग आएंगे, आर्टिकल 15 का 3 और आर्टिकल 15 का 4 सेक्शन जो है, ये आर्टिकल 15 के 1 और 50 आर्टिकल 15 के 2 सेक्शन का बिल्कुल अपवाद है, क्योंकि ये दोनों ये बोलता है कि हम जन्म स्थान, जाति, लिंग इसके आधार पर कभी भी भेदभाव नहीं करेंगे। लेकिन सेम चीज आर्टिकल 13 में आता है कि सरकार अगर चाहे तो स्त्री और बच्चों के लिए अलग प्रावधान कर सकती है और पिछड़े जाति और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए प्रावधान अलग होता है। तो ये किसी भी टर्म में अगर आप देखें तो ये दोनों आर्टिकल का अपवाद होता है, मतलब एक दूसरे को बाइकॉट करता है ये आर्टिकल जो, जो भेदभाव को प्रतिबंधित करने के लिए अगर आप देखें तो किसी भी तरीके से संविधान के हिसाब से ये एक दूसरे को वायोलेट नहीं करता है, लेकिन फिर भी अगर आप देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं से ये दोनों को एक दूसरे पर प्रतिघात करने का काम करता है। तो ये चीज हम लोगों ने डिस्कस किया आज का सेशन में। इंपॉर्टेंट सेशन था आपके लिए, जो चीजों को आप बेसिक तौर पे डिस्कस करते हैं, बट अगर लगा कि चैनल आपके लिए डेडिकेटली वर्क कर रही है तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि ये motivation का एक बहुत बड़ा कारण है। नेक्स्ट सेशन जो हमारा होगा वो सेशन नंबर 3 होगा और ये भी इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए, क्योंकि इसमें और चीजों को हम लोग बारीकी से डिस्कस करने वाले हैं। बट इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करते हुए जरूर चलिएगा, क्योंकि ये motivation का बहुत बड़ा कारण है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.